आज से Lok Sabha का Monsoon Session शुरू हो गया है, जो 23 दिनों के बाद 11 अगस्त को समाप्त होगा। और 23 दिनों के इस सत्र में सरकार द्वारा 28 कानूनों का बिल प्रस्तुत किया जाएगा। लेकिन सबसे ज्यादा हंगामा जिस बिल को लेकर के होने वाला है वो है केंद्र सरकार का ऑर्डिनेंस जो वो लेकर के आई है दिल्ली सरकार के सर्विस अथॉरिटी के खिलाफ। इस बिल पर बहस होना और ना होना बहुत कुछ निर्भर करता है अपेक्स court के फैसले के ऊपर भी। हालांकि 21 जुलाई को अपेक्स court के आदेश के बाद ये पता चल जाएगा कि इस बिल पर बहस होनी है या court ने अपना फाइनल आदेश सुना दिया है। और अगर court का फैसला नहीं आया तो सत्र इस बार बहुत हंगामेदार होने वाला है और उसमें विपक्षी एकता भी इस बिल को लेकर के देखने को मिलेगी और ये एकता 2024 के चुनाव पर बहुत गहरा फर्क डालेगी।